नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, ये रोटी कब्ज से लेकर के बवासीर, जुकाम, रूसी और पौरुष शक्ति तक करती है ज़बरदस्त फायदे। ये रोटी इस तरह बनाई जाती है, आइए जानते हैं इसी बारे में। चना शरीर में ताकत लाने वाला और भोजन में रुचि पैदा करने वाला होता है। सूखे भुने हुए चने बहुत रुक्ष और वात तथा कुष्ठ को नष्ट करने वाले होते हैं। उबले हुए चने कोमल, रुचिकारक, पित्त कमजोरी नाशक, शीतल, कसैले, वातकारक, ग्राही, हल्के कफ तथा पित्त नाशक होते हैं। चना शरीर को चुस्त दुरुस्त करता है, खून में जोश पैदा करता है, यकृत यानी कि जिगर और प्लीहा के लिए लाभकारी होता है, तबीयत को नर्म करता है, खून को साफ करता है, धातु को बढ़ाता है, आवाज़ को साफ करता है, रक्त संबंधी बीमारियों और वादी में लाभदायक होता है। इसके सेवन से पेशाब खुल करके आता है। इसको पानी में भिगो करके चबाने से शरीर में ताकत आती है। चना विशेषकर किशोरों, जवानों तथा शारीरिक मेहनत करने वालों के लिए पौष्टिक नाश्ता होता है। इसके लिए 25 ग्राम देशी काले चने लेकर के अच्छी तरह से साफ कर लें। मोटे पुष्ट चने को लेकर के साफ सुथरे कीड़े या डंक लगे एवं टूटे चने निकाल करके फेंक देने चाहिए, क्योंकि इससे नुकसान भी होता है। चने की रोटी बनाने की अब विधि जान लीजिए। चने की रोटी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। छिलके सहित चने को पीस करके आटा बना करके रोटी तैयार की जा सकती है। यदि इस आटे में थोड़ा सा गेहूं का आटा मिला दें तो यह मिस्सी रोटी कहलाती है। इसे पानी की सहायता से गूंथ करके तीन घंटे बाद दोबारा गूंथ कर रोटी बनानी चाहिए। यह रोटी त्वचा संबंधी रोगों जैसे कि खुजली, दाद, खाज, एक्जिमा में बहुत फायदेमंद है। इसमें सब्जी का रस मिला देने से यह और भी गुणकारी हो जाती है। बच्चों को महंगे बादामों के बजाय काले चने खिलाने चाहिए, जिससे वे अधिक स्वस्थ रहेंगे। जहां आप सभी किसी नॉनवेज में जितनी उष्मा पाते हैं, उससे कई गुना ज़्यादा काले चने में आप प्राप्त कर सकते हैं। चने की रोटियां आप सभी अगर खाते हैं तो आइए जान लेते हैं और क्या फ़ायदा होता है। सबसे पहले तो जुकाम को यह नष्ट करता है। 50 ग्राम भुने हुए चनों को एक कपड़े में बांध करके पोटली बना लें। इस पोटली को हल्का सा गर्म करके नाक पर लगा करके सूंघने से बंद नाक खुल जाती है और सांस लेने में परेशानी नहीं होती है। गर्म गर्म चने को किसी रुमाल में बांध करके सूंघने से जुकाम ठीक हो जाता है। चने को पानी में उबाल करके इसके पानी को पी जाएं और चने को खा लें। चने में स्वाद के लिए काली मिर्च और थोड़ा सा नमक डाल लें। चने का सेवन करना जुकाम में बहुत लाभकारी रहता है। इसके अलावा खूनी बवासीर में सिंके हुए गरम गरम चने खाने से खूनी बवासीर में लाभ मिलता है। पौरुष शक्ति, एक मुट्ठी सेके हुए चने या भींगे हुए चने और पांच बादाम खा करके दूध पीने से पौरुष शक्ति बढ़ती है, जिससे वैवाहिक जीवन खुशियों से भर जाता है। कब्ज, एक या दो मुट्ठी चनों को धो करके रात को भिगो दें। सुबह जीरा और सौंठ को पीस करके चनों पर डालकर खाएं। घंटे भर बाद चने भिगोए हुए पानी को भी पीने से कब्ज दूर होती है। अंकुरित चना, अंजीर और शहद को मिला करके या गेहूं के आटे में चने को मिला करके इसकी रोटी खाने से कब्ज मिट जाती है। रात को लगभग 50 ग्राम चने भिगो दें। सुबह इन चनों को जीरा तथा नमक के साथ खाने से कब्ज दूर हो जाती है। रूसी, चार बड़े चम्मच चने का बेसन एक बड़े गिलास पानी में घोल करके बालों पर लगाएं। इसके बाद सिर को धो लें। इससे सिर की फरास या रूसी दूर हो जाती है। ये बहुत ही अच्छी औषधि के रूप में कार्य करती है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।